बनाना। हमारे पास है N H three N means nitrogen and H means आप सबको पता है हाइड्रोजन। यहाँ पे ये जो नंबर रिप्रेजेंट कर रहा है, ये बता रहा है हमें कि H के तीन जो हैं हमारे पास मॉलिक्यूल्स हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं नाइट्रोजन का अटोमिक नंबर होता है सेवन कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो ये आ जाएगी two and five five plus two seven हो जाएँगे। और हाइड्रोजन का अटोमिक नंबर होता है वन और हाइड्रोजन हमारे पास कितने नंबर में है? ये हमारे पास थ्री नंबर में है। तो डॉट स्ट्रक्चर बनाएँगे। डॉट स्ट्रक्चर जब बनाएँगे तो हम देखेंगे एन लिखेंगे, सिंबल है ये नाइट्रोजन का। फाइव इलेक्ट्रॉन है उसके आउटर मोस्ट शेल में और आपको पहले भी मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि अगर जो लास्ट शेल में जितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, हम डॉट स्ट्रक्चर में उन्हीं इलेक्ट्रॉन्स को रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसके आसपास मैं फाइव क्रॉस बना दूँगी और ये जो फाइव क्रॉस होंगे, ये क्या है? ये होंगे हमारे पास नंबर ऑफ़ फाइव इलेक्ट्रॉन्स। अब कितने हाइड्रोजन है हमारे पास? एक एक हाइड्रो तीन हाइड्रोजन है और तीनों के पास क्या होता है? एक एक इलेक्ट्रॉन है। तो एक हाइड्रोजन मैंने यहाँ पे लगा दिया, इसका इलेक्ट्रॉन मैंने डॉट से रिप्रेजेंट करा। एक हाइड्रोजन मैंने यहाँ लगा दिया, एक हाइड्रोजन यहाँ लगा दिया। अब ये जो नाइट्रोजन है, ये क्या चाहता है? ये चाहता है कि मेरा बॉन्ड कंप्लीट हो जाए, मेरा वेलेंस जो शेल है वो कंप्लीट हो जाए। इसके वेलेंस शेल में है पाँच इलेक्ट्रॉन, तो फाइव को फाइव है तो इसको कितने मोर चाहिए? इसको प्लस थ्री इलेक्ट्रॉन्स और चाहिए। मतलब ये एक समय पे तीन हाइड्रोजन के पास जाएगा और उनसे उनका एक एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा और अपना कर लेगा शेल को कंप्लीट। दूसरी तरफ़ देखेंगे कि हाइड्रोजन क्या करेगा? हाइड्रोजन क्या करेगा? एक नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन ले लेगा और अपनी कॉन्फ़िगरेशन को, अपनी वैलेंसी को वो स्टेबल कर लेगा। तो आपके पास, आपको पता है कि उस हाइड्रोजन की वैलेंसी वन होती है, इसका मतलब उसके एक शेल में जो के शेल है उसमें सिर्फ़ एक इलेक्ट्रॉन है। अब क्या करेगा? वो करेगा शेयरिंग। शेयरिंग करी उसने, कोवलेंट बॉन्ड बनाया और कोवलेंट बॉन्ड बनाया उसने नाइट्रोजन के साथ। तो देखो हर केस में हाइड्रोजन की वैलेंसी कंप्लीट हो गई, सेटिस्फाई हो गई। अब नाइट्रोजन की तरफ़ चलते हैं। नाइट्रोजन के देखो कितने इलेक्ट्रॉन्स थे उसके पास? फाइव थे और उसने तीन ले लिए इलेक्ट्रॉन्स हाइड्रोजन से। तो जब ये नाइट्रोजन चाहेगा, ये क्या करेगा? ये हाइड्रोजन के तीनों इलेक्ट्रॉन्स को ले लेगा। तो ये फाइव उसके इलेक्ट्रॉन्स हो गए जो हमने क्रॉस से लिखे हैं और ये तीन डॉट्स वाले हो गए, five six seven and eight. इस तरह से नाइट्रोजन ने हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बना के क्या कर लिया? अपनी वैलेंसी को कंप्लीट कर लिया। तो क्या देखो यहाँ पे single line, single line, single line means कि ये सिंगल बॉन्ड बना। ये इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स ने किसी के साथ बॉन्ड नहीं बनाया तो इनको हम बोल देते हैं लोन पेयर। तो आप मुझे बताइए, अब अगर हम एमसीक्यू देखें तो सिंगल बॉन्ड ही तो आ रहे हैं NH3 में, कहीं भी हमने डबल बॉन्ड नहीं करा है, ट्रिपल बॉन्ड भी नहीं देखा, टू डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड भी नहीं देखा, तो ये सभी ऑप्शंस गलत हैं। लेकिन कौन सी वाली सही है? सिंगल बॉन्ड वाली, ऑप्शन ए इज़ करेक्ट, क्योंकि देखो यहाँ पे सिंगल बॉन्ड ही तो बने और ये जो बन बच गया, ये वैसे मैं आपको आगे के लिए बता रही हूँ कि जो बच गए इलेक्ट्रॉन जिन्होंने किसी के साथ बॉन्ड नहीं बनाया है वो लोन पेयर हो गए। पेयर मतलब एक दोनों दो है ना क्वांटिटी में, दो क्वांटिटी।